Good morning students, welcome back. And आप कैसे रहे आप सबके हॉलीडेज़? तो छुट्टियाँ तो आप लोग ने एंजॉय कर ली हैं, अब करनी है पढ़ाई आप सबको अच्छे से। तो लास्ट क्लास जो हमारी थी थर्ड में की, उसमें हमने क्या किया था, उसमें एक्सरसाइज सोल्यूशन के कुछ पार्ट्स चल रहे थे, जिसमें आप लोगों का, आप अपनी जब बुक उठाएँगे, आप अपनी बुक ले लीजिए हाथ में, जिसमें tick the correct option complete करवा दिया है मैम ने। फर्स्ट चैप्टर का tick the correct option complete करवा दिया है, arrange the following in proper हो गया है, differentiate between part C ma'am ने आपको करवा दिया है, ठीक है। और फोर्थ पार्ट कौन सा, answer each in few words only भी मैम ने आपको कंप्लीट करा दिया है। इसके वीडियोस आपको यूट्यूब में मिल जाएंगे, तो वहाँ से आप इसका वीडियोस देख लीजिए। और क्या करवा दिया है मैम ने, आंसर ईच इन वन और टू सेंटेंसेस करा दिया है, ठीक है। और जो क्वेश्चन बचे हुए हैं, जैसे arrange the following in proper order to make a flow chart, इसको मैं आपको दे दूंगी, पीडीएफ के वे में दे दूंगी, तो आपको क्या करना है, इसको अपनी कॉपी में कर लेना है। उसके बाद ये आज बच रहा है आपका एफ पार्ट, फर्स्ट चैप्टर का एक्सरसाइज सोल्यूशन का एफ पार्ट। क्या है F part, answer each in five six sentences, ठीक है, answer each in five six sentences. तो आज हम इस पार्ट को कंप्लीट करेंगे फटाफट अपनी वीडियो में। एक्सरसाइज सोल्यूशन देख रहे थे हम क्लास एट्थ वालों का, स्टूडेंट्स का। तो answer each in five six sentences complete करेंगे आज हम लोग फटाफट से। और जिस भी स्टूडेंट ने अभी पुरानी चीज़ें अपनी कॉपी में कंप्लीट नहीं की है, वो लोग कंप्लीट कर लेंगे, क्योंकि अगर सिचुएशन सही होती है, स्कूल्स ओपन होते हैं, तो आप लोग की कॉपीज वगैरह चेक होगी और टेस्ट होंगे, एग्ज़ाम्स होंगे, तो सारी चीज़ें आपको क्या करनी है, अच्छे से पढ़ लेनी है, ठीक है, अच्छे से पढ़ लेनी है। और आज के जो पार्ट है ये एक्सरसाइज सोल्यूशन है, answer each in five six sentences है, इसको भी आपको क्या करना है, आपको अपनी कॉपी में कंप्लीट करना है फटाफट। आप लोग अपनी बुक और कॉपी, ये मैम ने आपको पहले ही बताया है, आपको अपनी बुक्स और कॉपी को लेके ही बैठना है। क्लास की वीडियो जब स्टार्ट हो जाएगी तो आपको अपनी बुक और कॉपी अपने साथ रखनी है। बुक आप खोलेंगे, एक्सरसाइज सोल्यूशन का एफ पार्ट, ठीक है, answer each in five six sentences, उसको आज हम करेंगे। और आप अपनी कॉपी भी लेके बैठिए और फटाफट जैसे मैम बोलती जा रही हैं, आपको समझाती जा रही हैं। मैम आपको वीडियो के वे में क्यों देती हैं, जिससे आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाए, समझाते हुए क्वेश्चन आंसर आपकी कॉपी में कंप्लीट हो जाए, ठीक है। इससे क्या होगा, समझते हुए क्वेश्चन आंसर जब आप कंप्लीट कर लेंगे अपनी कॉपी में, आपको समझ में आएंगी चीज़ें, तो आप लोग अच्छे से लर्न कर लेंगे, एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स आएंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज की अपनी क्लास, जिसमें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट डिस्कस करेंगे हम लोग। और आपको क्या करना है, फटाफट कॉपी निकालिए अपनी और क्वेश्चन आंसर्स नोट करिए। इसे आराम से नोट करिए, धीमे धीमे बोलूँगी मैम, आपकी धीमे धीमे बोलेंगी और समझाते हुए बताएंगी। तो इसमें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या है हमारा? Question number first, discuss two method of weeding in which poisonous chemical are not used. Question number first, discuss two method of weeding in which poisonous chemical are not used. तो हमें ऐसे दो मेथड बताने हैं वीडिंग के जिसमें पॉइजनस केमिकल्स यूज़ नहीं किए जाते हैं। ठीक है, तो वैसे दो प्रोसेस देखेंगे हम उसके। चलिए, आंसर क्या है हमारा? आंसर आप लोग लिख लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नहीं ऐसे ही लिखते जाइए, आराम से चलेंगे हम लोग। आंसर क्या है? Two method of weeding in which poisonous chemical are not used. First क्या है? वीडिंग बाय यूजिंग इक्विपमेंट्स। पहला पॉइंट नोट करिए इसको, अब आपको इजी समझ में आएगा। ये इसका आंसर यहाँ पे शुरू हुआ, ठीक है, ये आंसर यहाँ से शुरू हुआ। नोट करिए आप लोग, two method of weeding in which poisonous chemical are not used. पहला क्या है? वीडिंग बाय यूजिंग इक्विपमेंट्स। कौन कौन से इक्विपमेंट्स यूज़ करते हैं वीडिंग के लिए? अ कॉम लाइक हॉरो और rake is used for this purpose. ठीक है, आपकी बुक में पेज नंबर ट्वेल्व में इक्विपमेंट की फ़ोटो मेंशन की हुई है, तो आप लोग वहाँ से इक्विपमेंट की फ़ोटो देख सकते हैं। पेज नंबर ट्वेल्व में वीडिंग इक्विपमेंट्स। इसका आंसर लिख लीजिए आप लोग, अ कॉम लाइक हॉरो और rake is used for this purpose. इसमें टू मेथड पूछा है, तो दूसरा क्या है मेथड? Hand pulling. दूसरा मेथड है hand pulling. Weeds can be removed by pulling them out by hand. इसे भी नोट करिए आप लोग।
Weed can be removed by pulling them out by hand. Weeds क्या होते हैं? वीड्स आर अनवांटेड प्लांट्स. ऐसे प्लांट्स जो हमारे नॉर्मल क्रॉप के साथ अनवांटेड तरीके से उग जाते हैं और हमारे प्लांट के लिए क्या होते हैं, हार्मफुल होते हैं। ठीक है, तो उससे हम क्या करते हैं, ऐसे प्लांट्स को जो हार्मफुल हैं उसको हम रिमूव कर देते हैं खेतों से। तो उसके ये दो मेथड है जिसमें बिना केमिकल के हम रिमूव कर सकते हैं। पहला आप लोगों ने लिख लिया वीडिंग बाय यूजिंग इक्विपमेंट्स। दूसरा है हैंड पुलिंग मेथड। इसमें क्या होता है, weeds can be remove by pulling them out by hand. हाथ से ही आप वेस्ट प्लांट्स को जब खींच खींच के निकाल देंगे तो क्या होगा, हमारा जो खेती का एरिया वो क्लियर हो जाएगा ऐसे पेड़ों से जो हमारे खेत में, जो खेती के लिए फसल हमने उगाई है खाने पीने के लिए, वो सेफ रहेगी, सुरक्षित रहेगी। इसको फटाफट नोट कर लीजिए, फिर हम चलेंगे क्वेश्चन नंबर टू। चलिए, I hope इसको आपने लिख लिया होगा। हम चलेंगे क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू क्या है हमारा? Why does government usually maintain a buffer stock? Question number two, why does government usually maintain a buffer stock? आप लोग क्या करिए, क्वेश्चन का स्पेस छोड़ दीजिए, वो आपके बुक में दिया हुआ है। क्वेश्चन के लिए दो दो तीन तीन लाइन स्पेस छोड़ते जाइए और आंसर समझ के पहले क्वेश्चन समझ लीजिए और आंसर लिखते जाइए, फिर बाद में क्वेश्चन लिख लीजिएगा। और आप लोग को क्या करना है, कमेंट करके बता देना है, कमेंट करके बता देना है कि मैम यस मैम मेरी कॉपी कंप्लीट हो गई है। ठीक है, ये कमेंट करके आप लोग कमेंट बॉक्स में बता देंगे, जिससे मैम को पता चले कि एट्थ क्लास में जितने भी बच्चे हैं, टोटल स्ट्रेंथ जितनी भी है, सबके कमेंट्स आने चाहिए, जिससे मैम को पता चल सके कि उनकी कॉपी कंप्लीट हो गई है, उन्होंने वीडियो देखा है और उन्होंने सारी चीज़ें समझ ली है। क्वेश्चन नंबर टू क्या है हमारा? Why does government usually maintain a buffer stock? Answer क्या है इसका? An extra stock called buffer stock. Buffer stock क्या होता है यहाँ पे, इसको आप लोग समझ लीजिए। बफर स्टॉक वो स्टॉक होता है जैसे हमने गेहूं की खेती की, हमने ज़्यादा फसल उगाई और उसको से सुरक्षित करके रख लिया। आपके घर पे आपकी मम्मी एक्स्ट्रा सामान रखती है ना, आज आपने अगर एक बिस्किट खाया तो कल के लिए दूसरा बिस्किट का पैकेट रेडी रहता है। ठीक है, तो उसको हम क्या कहेंगे, उसको हम कहेंगे एक्स्ट्रा स्टॉक। ये एक एग्जाम्पल है, पर गवर्नमेंट भी क्या करती है, अनाज का एक्स्ट्रा स्टॉक बना के रखती है। तो यहाँ पे आप आंसर लिख लीजिए, an extra stock called buffer stock is maintained so that grains are available in plenty.
क्यों किया जाता है ऐसा? जिससे जो अनाज है, अगर हमारी खेती ना उग पाए, पानी की कमी हो जाए तो हमारे पास बहुत सारा अनाज रहे। ठीक है? जैसा कि आप सब जानते हैं स्टूडेंट्स, हमारे इंडिया में, उत्तर प्रदेश में आपके आसपास कितने सारे लोग हैं, सबको पेट भरने के लिए क्या चाहिए? खाना चाहिए, दाल चावल रोटी सब्जी सबको चाहिए। ठीक है? तो गवर्नमेंट क्या करती है, ढेर सारा अनाज इसका स्टॉक बना लेती है। अगर कोई दिक्कत हो जाए हमारे खेतों में तो क्या करेगी, पुराने अनाज को सबको बांट के खिला देगी। इसको ज़रा जल्दी जल्दी आप लोग लिख लीजिए। An extra stock called buffer stock is maintained so that grains are available in plenty even if there is a shortfall. ठीक है, अगर शॉर्टफॉल भी होती है तो भी सुरक्षित रहती है सारी चीज़ें। इसको आप लिख लीजिए। अब पूरा आंसर दिख रहा है आप लोगों को। Even if there is a shortfall in production in a particular year, for example due to monsoon failure. एक एग्जाम्पल है, ऐसा कब होता है, कब होगा कि हमें खेती में अनाज नहीं सही से मिल सकते, हो सकता है बारिश सही से ना हो पाए, है ना। अगर सही से बारिश नहीं होगी तो हमारे अनाज को पानी नहीं मिलेगा सही से, और पानी नहीं मिलेगा तो क्या होगा, वाटर नहीं मिलेगा अनाज को तो क्या होगा, पेड़ अच्छे से नहीं उगेंगे और हमें अनाज नहीं मिल पाएगा। तो ठीक है, तो एक एग्जाम्पल यहाँ पे दिया हुआ है मैम ने आपकी कि मॉनसून फेलर के कारण ऐसा हो सकता है, इसलिए ज़रूरी है कि एक्स्ट्रा स्टॉक हमेशा बना के रखा जाए। आप लोग अपने घर में एक्स्ट्रा स्टॉक बना स्टॉक बनाते हैं ना अपनी पसंद की चीज़ों का, बिस्किट का, नमकीन का, चॉकलेट्स का, रोज़ रोज़ मार्केट जाते हैं क्या सामान लेने, मिल्क, ठीक है। आप लोग एक बार आपकी मम्मी चावल आटे को ढेर सारा ले आके रख लेती हैं घर पे, एक बाल्टी आटा, ढेर सारा चावल टेन के जीज़, फिर उसको एक महीने तक चलाती हैं, फिर दूसरा स्टॉक लेके आती है, राइट। तो हम गवर्नमेंट भी यही काम करती है। तो चलिए हम चलते हैं कौन से क्वेश्चन में, question number third. Question number two आप लोग जल्दी से इसको कर लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। हम आते हैं question number third. Question number third क्या है हमारा, इसको थोड़ा सा इंक्रीज कर लेंगे इसका साइज तो आपको क्लियर दिखेगा। क्वेश्चन तो आप लोग अपनी बुक से लिख लीजिएगा, अभी समझते हुए इसका आंसर लिखते रहिए और क्वेश्चन का देख लीजिए। क्वेश्चन अगर बड़ा है तो वो ए, दो तीन लाइन में आएगा, छोटा क्वेश्चन है तो वो एक लाइन में आ जाएगा। ये वाला तो मुझे लग रहा है आप लोग की एक लाइन में या वह टू लाइंस में कवर अप हो जाएगा, ठीक है। इसका आंसर में आ जाइए। क्वेश्चन क्या है हमारा, question number third, write short note on weeding and transplantation.
क्या बोल रहा है? Write short note on weeding and transplantation. तो आंसर इसका लिख लीजिए आपको, वीडिंग क्या है? अभी मैम ने आपको क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में थोड़ा सा समझाया है इसको, यहाँ पे तो शॉर्ट नोट्स लिखना है, ये आप लोग को पता होना चाहिए, ठीक है। आपके फ्यूचर में ये सब काम देगा, जब आप हायर क्लासेस में जाएंगे तो ये सब वहाँ पे पूछा जाएगा। और आप लोगों ने इतने दिन से इतनी छुट्टियाँ एंजॉय की है तो अब आप अच्छे से पढ़ाई करेंगे। आंसर क्या है इसका? वीडिंग। वीडिंग का एक्सप्लेनेशन क्या है? Some unwanted plants may grow naturally along with the crops, they are called weeds. ठीक है, ये तो मैम ने अभी आपको समझाया, जो अनवांटेड प्लांट ग्रो हो जाते हैं उसे हम क्या कहते हैं? वीड्स कहते हैं। Removal of weeds from the field without harming the crop, without harming the crop plant is called weeding. Weeding क्या होता है? रिमूवल ऑफ वीड्स। तो ये जो अनवांटेड प्लांट्स हैं इसको निकालना, रिमूव कर देना ही क्या कहलाता है? वीडिंग कहलाता है। इसको आप लोग फटाफट लिख लीजिए। Some unwanted plants may grow naturally along with the crop, they are called weeds. Removal of weeds from the field without harming the crop plant is called weeding. और इसमें क्या पूछा है? Write short note on weeding and transplantation. Short note हमें वीडिंग और ट्रांसप्लांटेशन पे देना है, तो इसको आप जल्दी जल्दी कर लीजिए, तो हम ट्रांसप्लांटेशन जल्दी से समझ लेते हैं। ट्रांसप्लांटेशन क्या होता है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ट्रांसप्लांटेशन क्या होता है? Plants are replaced from one place to another place for their better growth. The process of transplantation promote better penetration of roots in the soil. ठीक है, it enables us to select only healthy seedlings for the plants. इसका क्या मतलब हुआ? ट्रांसप्लांटेशन में क्या होता है, हम किसी भी प्लांट को एक जगह से दूसरी जगह लेके जाते हैं। ठीक है, जैसे हमने छोटा सा प्लांट का पार्ट, आज के टाइम पे साइंटिस्ट, जब आप हायर स्टडीज़ करेंगे तब आपको ये अच्छे से समझ में आएगा कि जो, जो साइंटिस्ट होते हैं हमारे, वो प्लांट को जो अच्छी क्वालिटी के प्लांट अगर चाहिए होते हैं तो उनको कहाँ पहले ग्रो करते हैं, उनको पहले लैब में ग्रो करते हैं। ठीक है, लैब में एक कंडीशंस के साथ ग्रो करते हैं कि इस प्लांट को इतना पानी देना है, इतना खाना देना है। ठीक है, फिर उस प्लांट को एक जगह से दूसरी जगह जाके, मतलब खेतों में या खुली जगह पे ले जाके लगा देते हैं।
एक टाइम के बाद जब वो प्लांट एक महीने का हो जाता है, बीस दिन का हो जाता है या पच्चीस दिन का, ये अलग अलग प्लांट पे डिपेंड करता है। तो उस प्लांट को एक जगह से जब दूसरी जगह ले जाके लगा दिया जाता है, फिर वो उस जगह पे ज़्यादा बढ़ता है, ठीक है, बढ़ता है और उसकी रूट जो होती है वो सॉइल में और अंदर तक जाती है, तो उससे क्या होगा, न्यूट्रिशन वो ज़्यादा गेन कर पाएगा, ठीक है। तो उससे प्लांट जो हमें खाने को मिलेगा, फ्रूट, वेजिटेबल्स, सारी चीज़ें वो हमें क्या मिलेंगी, हेल्दी मिलेगी। और जब हम हेल्दी चीज़ें खाएंगे तो हम लोग भी हेल्दी होंगे, राइट। तो इसलिए ये ट्रांसप्लांटेशन करना ज़रूरी होता है, ट्रांसप्लांटेशन करना ज़रूरी होता है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, इसको आप लोग लिख लीजिए जल्दी से। अब हम चलेंगे क्वेश्चन नंबर फोर में। ट्रांसप्लांटेशन आपको समझ में आ गया। आपको अगर कोई चीज़ समझ में ना आए तो वीडियो क्या करें आप लोग दो बार देख लें। क्या करें आप लोग वीडियो को दो बार देख लीजिए। देखिए मैंने ऐसे वेट कर रही हूँ, आप लोग जल्दी जल्दी स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। आप लोग वीडियो को दो बार देख लीजिए तो सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। Question number four, question number four क्या है? What are crop plant? ये तो मैम ने आपको चैप्टर एक्सप्लेनिंग के टाइम बहुत अच्छे से पढ़ाया है। What are crop plant? Name any two crop types with their example. Question number four, what are crop plant? Name any two types with their examples. इसका आंसर लिख लीजिए। ये तो आपको पता ही है आप सबको। Crop is a plant that is grown on a large scale. ठीक है, क्रॉप प्लांट ऐसे प्लांट्स होते हैं जो बड़ी पैमाने में बड़ी जगह पे इसको ग्रो किया जाता है। एग्जाम्पल क्या गया है? Pulses, cereals, oil seeds, vegetable and fruits are different types of crop. जो चीज़ें हम लोग खाते हैं खाने में, सब्ज़ी, रोटी, ये सब कैसे आती है? रोटी कैसे बनती है? गेहूं से बनती है। तो गेहूं की भी तो क्रॉप उगाई जाती है बड़े पैमाने पे, ठीक है। और इसमें क्या पूछा है? क्वेश्चन का सेकंड पार्ट क्या है? Name any two types with their example. तो हम ऐसे दो क्रॉप प्लांट एग्जाम्पल के साथ बताने हैं। तो कौन कौन से? पहला है फूड क्रॉप। क्या है पहला? Food crop. इसमें क्या लिखेंगे आप लोग? इसको लिख लीजिए जल्दी से। इसमें कुछ समझने वाला नहीं है, मैम ने आपको चैप्टर पढ़ाते टाइम अच्छे से समझाया है। अगर सारे स्टूडेंट्स ने चैप्टर समझा होगा तो फिर ये चीज़ समझ में आ जाएगी। फूड क्रॉप फर्स्ट पॉइंट इस food crop It is grown for the production of food. Example क्या क्या है इसके? Pulses, oil seeds, sugar and cereal crop. आप लोगों को सबके एग्जाम्पल दो दो ज़रूर याद रखने हैं, इससे मार्क्स आपको ज़्यादा मिलते हैं, ठीक है। अच्छे से डेफिनेशन और एग्जाम्पल लिखने पे अच्छे मार्क्स मिलते हैं एग्जाम में। और सेकेंड है कैश क्रॉप। ये क्या होती है? It is grown for commercially purpose. Example jute, sugar cane, cotton and rubber etcetera. अब हम जाएंगे कौन से क्वेश्चन नंबर फाइव में। इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाक से, मैं रुकी हुई हूँ। चलिए next question, question number five. Question number five क्या है? What is seed drill? पहला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? What is seed drill? Seed drill क्या होते हैं? और इसके आगे दूसरा क्वेश्चन क्या लगा हुआ है? What are the advantage of sowing seeds by using seed drills? ठीक है, एडवांटेज भी बताना है इसका। इसका आंसर लिखिए, Sowing of seeds is done by using seed drills. ठीक है, जब हम सीड्स को बोते हैं, सोइंग मतलब सीड्स को बोना, तो सीड्स को जब हम बोते हैं तो किसके थ्रू बोते हैं, किसकी मदद से बोते हैं? सीड ड्रिल्स की मदद से हम सीड को बोते हैं। इसके एडवांटेज क्या है? अगर हम डायरेक्ट ना लगाकर सीड ड्रिल्स का इस्तेमाल करें तो इससे क्या फ़ायदा होगा हमें? नीचे आते हैं हम लोग। Advantage of using seed drills क्या है? The seed drills make furrow in the soil and seed fall into it at a regular distance and at a proper depth depth. ठीक है, सीड ड्रिल्स ऐसे ऐसे होते हैं, इसमें हमने ऐसे सीड डाली, नीचे से ये ऐसे शेप के होते हैं। ये हमारा क्या है यहाँ पे सॉइल है, तो यहाँ से हम क्या करते हैं, इसको एक एक जगह पे रखते रखते, पहले यहाँ फिर आगे रखते रखते क्या करते हैं, इसमें एक एक शीट डालते जाते हैं, तो हमारा जो सॉइल है इसमें अंदर तक शीट चली जाती है। फिर इसमें जब रूट्स ऐसे ऐसे ग्रो करते हैं तो सॉइल के अंदर तक जाते हैं, ठीक है, तो एक एक डिस्टेंस में होते हैं, ठीक है। अगर हमने एक सीड यहाँ ग्रो की तो दूसरा फरो यहाँ लगाया, तीसरा ऐसे, चौथा, फिर पांचवा, छठवां, सातवां, आठवां, तो सबके बीच में आप लोग देख रहे हैं ना, यहाँ पे एक डिस्टेंस है, प्रॉपर डिस्टेंस है, सबके बीच में एक प्रॉपर डिस्टेंस है और एक अंदर तक इस ड्रिल को डाल के हम लोग एक प्रॉपर डेप्थ में उसको डालते हैं। तो इससे क्या होगा, इससे क्या फ़ायदा होता है, हमारी जो सीड की ग्रोथ है, प्लांट अच्छे इससे उगेंगे, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा न्यूट्रिशन होगा। इसका सेकेंड पॉइंट क्या है, It save time and labour and seeds are not eaten by birds. जब आप सीड्स को सीड ड्रिल की मदद से डालेंगे, सोइंग करेंगे, बोएँगे, सोइंग मतलब बोना, इट सेव टाइम, तो आपका क्या होगा, टाइम बचेगा और दूसरा लेबर की मेहनत बचेगी। हाथ से सीड लगाते हैं तो टाइम लगता है, ठीक है, तो आपको क्या होगा, दूसरी आपकी मेहनत बचेगी, तो फिर और वो बर्ड्स के द्वारा खाए भी नहीं जाएँगे क्योंकि वो एक प्रॉपर डेप्थ पे जा चुके होंगे। तो यहाँ पे हो गया आपका दो एडवांटेज और आंसर इसका। इसको फटाफट स्क्रीनशॉट लेके लिख लीजिए। Answer number five. Okay students, so students आज की क्लास हमारी यहीं पे एंड होती है। आंसर नंबर फाइव का भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फोर का, थर्ड का आंसर, फिर जूम करके आप लिख लीजिएगा इसे। और आपको सारे आंसर समझ में आ गए होंगे। जब आपको सारे आंसर समझ में आ जाएँगे, आप समझ करके लर्न करेंगे तो आपको सारी चीज़ें ईज़िली लर्न हो जाएँगी और फिर आपको पढ़ाई करने में अच्छा लगेगा। और जब अच्छा लगेगा तो आप लोग बड़े होके अच्छे से कुछ बन जाएँगे। ठीक है, आप लोग स्क्रीनशॉट लेते जाइए और समझ करके इसे अपनी कॉपी में कंप्लीट करिए। सो स्टूडेंट्स, आज की क्लास हमारी यहीं पे एंड होती है। Thank you.